हैपिटाइटिस बी सिरस्टिस ओफ लिवर जॉन्डिस की प्रॉब्लम हैपिटाइटिस ए बी सी जॉन्डिस और सिरस्टिस ओफ लिवर के लिए प्रणायाम अद्भूत लाव करता है प्रणायाम के साथ साथ में प्रकृती से जुड़ेवी उप्चारों से भी विक्ति को एक नई जिन्दकी मिलती है मने जो किसी दवा से संभाव नहीं वो प्रकृती की छोटी छोटी जड़िवूटियों से संभाव हो जाता है फास्ट ताइम जब नहीं हमने हैपिटेटिस भी को ठीक किया तब हमें भी एक सुकत आशर्य हो रहा था और विश्वास नहीं हो रहा था किस देश की जड़ेबूटियों में इतनी ताकत है फास्ट फेसेंट संयों गवस ऐलोपेथी के एक सरजन ही थे जिनके उपर हमने प्रियोग किये जड़ेबूटियों की क्योंकि उनकी जिन्दगी और मौत में फासला बहुत कम था जब हमने इन जड़ेबूटियों का प्रियोग किया तब पाया कि पहले ही दिन से पेसेंट को इंप्रूमेंट होने लगा हैपिटैटिस ए, बी, सी के खतरनाक अवस्था से जो जूज रहे थे रोगियों उन से लेकर के और जो बात क्रोनिक केस है वो सब हमने ठीक किये और इसलिए हम इस अनिसकर्स पर पहुँचे है कि यदि विक्त थोड़ा सा परहिज करे और जड़ी बूटियों का रस पी ले तो उसका पी लिया हैपिटैटिस ए, बी, सी और अभी कुछ रोगी लिवर सिरसिस के वे अच्छे हो गए जो बहुत बड़ी बात है वो प्रकृतिसी जड़ी जड़ी बूटियों के उप्चार आपको बताते है और इसके बाद हम योग अभ्धास बताएं जो क्रॉनिक पेशेंट है उनके लिए भूमी आउला पुनर नवा और मकोय इन तीनों का प्रियोग हैपिटैटिस ए, बी, सी और सिरसिस अफ लिवर के लिए बात जबरदस वाइदा करता है सबसे पहले हम भूमी आउला को लेते हैं भूमी आउला से जोन डिस तो तीन से साथ दिन में ठीक हो जाता है भूमी आउला वर्शात के दुनों में अधिक होता है ताजा मिल जाता है तो ताजा मिल जाए भूमी आउला तो उसका रस पिलाएं सबसे ज़्यादा फैदा करता है इससे हमोगलोबिन भी बढ़ता है इससे लीवर की तमाम समस्याइं दूर होती है S.E.O.T. S.D.P.T. एक दम नॉर्मल आने लगता है बहुत फास बहुत जल्दी जिस तरह से कई बार जब बाड़ी में इंफेक्शन होता है तो एक दिन में ही पूरा शरीर संक्रमी तो हो जाता है इसी तरह से एक दिन में ही जड़ी बूटी से कई बार आश्रे जनक रूप से लाब हो जाता है भूम्यावले का रस्कूट करके 10 से 20 ग्राम आप बिला दीजी पेसिंट को पहले ही दिन से जोन्डिस अच्छी होने लगता है और 3 से 7 दिन में तो 100 प्रतिशत जोन्डिस अच्छा हो जाता है शोनाग की चाल का रस शोनाग की चाल का रस भी 3 से 7 दिन में जोन्डिस को अच्छा कर देता है शोनाग और इसी से ही हैपेटेटिस इस भूम्यावला से इस शोनाख से हैपेटेटिस ए, भी, सी, तीन उठी कुते है भूम्यावला और शोनाख के अलावा एक अद्भूत जड़ी बूटी है जिसको संस्कृत में पुनरनवा कहते है पुनरनवा संस्कृत में हिंदी में साठी, गुजरात में साठोडी, साठी बोलो, साठोडी बोलो, पुनरनवा बोलो इसके पत्ते अपेक्षाक्रित छोटे होते हैं और इसका जो मूल होता है वो बहुत गहरा होता है और इसका डंठाल होता है पेख्षाक्रित पतला होता है ये पुनर नवा ये आदमे को नई जिंदगी देता है पुनर नवा मूल पुनर नवा मूल लगए एक फिट उसकी डंडी ले ले पुनर नवा की मूल की एक फिट डंडी लेकर उसको कूट ले कूट करके तो आप पान मेंसे निजोड करके रस निकाल लेजे पुनर नवा का रस ये जोंडिस को अच्छा कर देता है तीन से साथ दिन में और लगातार पीने से हेपेटेटिस ए, बी, सी ठीक होता है पुनर नवा तो ये पुनर नवा का रस सुबह साम दोनों वक्त खाले पेट दे इससे हेपेटेटिस ए, बी, सी सिरुसिस अफ लिवर की प्रॉब्लम और भी खोन की कमी रहती है हिमोलगोबिन कम बनता है आतों पर सूजन रहती है शरी पर और आतों पर कहीं पर भी सूजन हों तो पुनर नवा की रसकार सेवन करने से या पुनर नवा की जो जड़ बाजर में ही मिल जाती है पुनर नवा मूल के नाम से तो पुनर नवा मूल एक से दो चमच लगवग चारसो ग्रम पाने में पकाएं और जो सो ग्रम बज़ जाए तब छान करके पी ले इससे शरीर की कहीं कभी सूजन होती है ठीक हो जाती है आतों की सूजन इंटेस्टाइन पर जो स्वेलिंग आ जाती है आंत्र शोथ बोलते हैं आतों की सूजन चेहरे की सूजन मुत्र सम्मंधी रोग शरीर पर आई भी कोई भी सूजन शोथ की प्रॉबलम स्वेलिंग की प्रॉबलम पुनर नवा के प्रियोग से अच्छी हो जाती है भूम्यावला पुनर नवा शोणार यह बहुत अच्छी तीजे है शोथ के लिए जॉनर्डिस के लिए और हैपेटर्टिस के लिए एबी पी नियूज आपको रखे आगे झाल करना भेटर्टिस के लिए लिए जिए लीजे़र्टिस के लिए में हो जाएथ लिए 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 बगार्टिस